राश्टिया आपदा राहत के तहट परतेक आपदा ग्रस्ट परिवार को मौज़ा देने का प्रावधान है परन्त बहुत अफसोस की बात है बहराई जन्पत के पखरपुर बिलाग के गोला गंजगाव निवासी बचनु परसाथ का सिर्फ सहीद 65 परिवारों को घागरा के बाड में मकान तथा खेत बरबाद हो जाने के एक महिने बाद भी इन बेघर परिवारों को अब तक मौज़ा नहीं मिल सका अरे पहले बात तो घर कड़ गए दूसरी बात जमीन है नहीं जहां घर अस्थाई रूप से बनाया जाए बहुत से समस्यां ऐसी हैं जो बहुत सामना सजेले पड़ा था दुख से बीवी बच्चे सब बेमार हैं उनके बताओ कोई डाक्टर फ्राक्टर को या इलाज फिलाज की कोई आवस्पकना आई है हम लोग कहां चले जाएं सामान ढोएं कि अंगला बंगला बनावा जाए क कि सामान दखा जाए कि क्या करें तो बरसात हो रहो है यह बहुत समस्या बहुत कठीन है तो इस तमश्या को आपको मकान कठन का चग मिल जाएगा तो क्या फाइदा होगा अरे बहुत फैदाय हो जाएंगे बाबुजी जमेन भाड़ा कहीं लेकर के घर कुरिया बना जाएगा जहां बच्चों का चंगी तरह से लालन पाला नो पोशन बासन किया जाए आपकी क्या समस्या है हमारी समस्या है कि हमारा घर भी कट गया जमेन भी कट गया पेड़ बिटेश राद सर्म नदीम चलेगे और हमको कोई को कोई राहत नहीं मिली गौवर्मिन हमको एक रोटी टुकड़ा भी ने दिया मकान गिनने के बाद में जो नदी घागरा जो है तो सो कटान में जो गल्ला पातिजा वो चला गया बच्चे हमारे दस आदमी का परवार है भूंके मरें कोई हमको कोई लंक से कुछ नहीं दिया इस समस्या को दूर करने के लिए कोई प्रियास किया? कोई प्रियास हमको कोई नहीं मिला जो आते हैं उन्से हाथ जो रो पाओ पकरो अच्चा-च्चा हो जाएगा उसके बाद में कुछ भी मैं और मेरा समधाय चाहता है इन सभी बेगहर परवारों को मौजा मिले ताकि इ इक तालिस, साथ, चछतिस पर फोन करके दबाव बना है ताकि इनके समस्याएं दूर हो सके मर्ग हमस्याम जिला पहरेज उत्तर परदे से इंडियान हर्ड के लिए